अलाम वल्कूम फ्रेंड्स वेलकम तो असलाण इंफ। फ्रेंड मुझ आज हम बात नहीं जा रहे हैं इलक्रिक को क्की यह इसको कर है इनकी प्राइच पाकस्तान से लेकर 10,000 तक हम की क्वालिटी और स्वाइस के हिसाब से तो आईए हम आपको इसमें राइस क्रूक करके भी डिभायाद देते हैं फ्रेंट सुक स्टेली शुरू करते हैं पहले हमने क्रूकर यह है कि हमदे त्थोड़ासा पाणी ले लेना है यह आप देख सकते हैं यह हमने थोड़ा सा पानी लिया है और फिर बाद में हमने करना है चावल भिगवना है पानी में और थोड़ी दिर बाद पानी गिरा देने और फिर चावल अच्छी तरह से सारे हमने कुकर के अंदर डाल दी हैं जैसे कि आप इस वूडियो में देख सकते हैं यह देखिए सारे चावल हम लोग करके अंदर डाल रहे हैं जो चावल डाल दी है अब हमने प्लग लगाया और यह अब हम लोगोने अब हम लोगोने यह ठकान ओपर रखा और यह चला दिया तो यह आप लोग आप लोग थोड़ा सो उसमें चमज भी हिला दिने तो यह आप लोग देख सकते होएंगे कि इसमें रड लाइट जल गई है रड लाइट जल देख तो मतलब यह स्टार्ट हो गया है तो हमने अब को राइस कुंग कर लेना है यह देखिए मैंने राइस कुंग कर लिया है जो अब हम लोग वेट करेंगे थोड़ी देर के लिए और फिफ्टीन मिनट्स बाद हमारे चावल पक के त्यार हो जाएंगे तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं पहले यह जो रड निशान था यह ओपर राइस कुंग था अब यह कीपवाण पर आगया है मतलब हमारे चावल पक गए हैं 15 मिनट्स हो गए हैं तो अब चलिए देखते हैं यह चावलों को यह देखिए रड अभी उज़े लिए मतलब यह ओन है तो फ्रेंट्स अब हम लोग इसको निक चावल निकालेंगे इसमें से तो चलिए चावल निकालते हैं और यह मैंने ओपर से ठकना यह धकनता रहा हमने ओपर से और यह देखिए हमारे चावल बिल्कुल पक्के रेडी हो गए हैं चावल बिल्कुल सही तरह से बख जाते हैं यह बस 15 मिनट्स का टाइम लेता है यह आप लोग देख सकते हैं चावल बिल्कुल पक गए हैं फ्रेंड्स उमीद है आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी होगी सो प्लीज लाइक शेयर और सबस्क्राइब और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताके आपको हमारी हर नहीं आने वाली वीडियो सबसे पहले मिल सके कि अबची